इतना सारा बेबी ऑयल उनके घर पे कर क्या रहा था? एक ऐसा आर्टिस्ट जो इन्वॉल्व था the legendary West Coast versus East Coast beef में। बोले तो इन्वॉल्व नहीं, बल्कि कह सकते हैं कि ईस्ट साइड के मेन लीड थे, यानी जो नोटोरियस B.I.G के साइड से थे। नाम है इनका P Diddy. पेशे से तो ये rapper, record executive, song writer वगैरह है, जिनका एक लेबल भी है by the name of Bad Boy Records slash Bad Boy Entertainment, जिस लेबल में the late great Biggie sign थे। और टूपाक से जब राड़ा चल रहा था बिगी का, तो वो बिगी इसी लेबल में ही साइन थे। सो, जिस बैड बॉय रिकॉर्ड्स को टूपाक डिस कर रहे थे अपने गाने हिट एम अप में, वो इसी व्यक्ति का है।
We bust on bad boys, niggas fuck for life.
Well well, आपको अब थोड़ा आइडिया हो गया होगा कि P Diddy कौन है, पर आज हम थोड़े डिटेल्स में जाएंगे कि अचानक हिप हॉप और पूरे म्यूजिक इंडस्ट्री में इनका नाम इतना क्यों उछाला जा रहा है। और तो और अब तो ये भी न्यूज आ रहा है कि डिडी का इन्वॉल्वमेंट है टूपाक के हत्या में, यानी ऐसा शक जताया जा रहा है टूपाक के फैमिली द्वारा, विच इज रियली सीरियस। तो क्या हालचाल है भाई लोग, Sector X में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे P Diddy, Puff Daddy, Puffy, Diddy के बारे में। क्या है P Diddy का डार्क साइड और क्यों उनके पार्टीज की वजह से उन्हें जेल जाना पड़ रहा है। अशर से लेके जस्टिन बीबर और लियोनार्डो डिकैप्रियो से लेके जेजी तक सब लोग डिडी के पार्टीज में शामिल हुए हैं बाय the time. But कुछ ऐसे आर्टिस्ट भी हैं जो डिडी के इस पार्टीज एंड लाइफस्टाइल के सख्त खिलाफ थे, इवन पहले से ही।
Me and Dub C ain't never been to a Diddy party, mother.
तो कौन है वो आर्टिस्ट एंड इसी के साथ टूपाक के केस का क्या अपडेट है, वो सब मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना। सो चलिए इंट्रो करते हैं रोल और शुरू करते हैं हम आज का एपिसोड अबाउट P Diddy. और जानते हैं कि भाई इतना सारा बेबी ऑयल उनके घर पे कर क्या रहा था। तो डिडी के केस स्टडी से पहले, जैसे कि आप जानते हो, आप और मैं हमेशा से ही इस प्लेटफॉर्म पे Underground Artists को सपोर्ट करते आए हैं। तो इस बार भी अपने को सपोर्ट करना है चंडीगढ़ के इस आर्टिस्ट को, जिनका नाम है MUSIC BY NITISH, और ये एकदम इंटरनेशनल लेवल के म्यूजिक करते हैं, just like Brodha B, just like Hanumankind. He is the next thing in R and B for sure from India. Artist का नाम है MUSIC BY NITISH और इन्होंने अपना नया गाना पीस ऑफ माइंड ड्रॉप कर दिया है and it's a music video और ट्रैक बहुत ही अमेजिंग है भाई लोग। If you are looking for some next level in underground then this is the right artist. Check मारो, कमेंट सेक्शन में मैं पिन कर दूंगा इनके गाने के लिंक को।
P Diddy, जिनका असली नाम है शॉन जॉन कॉम्स, इनका जन्म हुआ था नवंबर 4, 1969 न्यूयॉर्क में। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी जो कि वाशिंगटन डीसी में है, वहां जब डीडी अपना ग्रेजुएशन कर रहे थे तो वो एक रिकॉर्ड लेबल जिसका नाम है अपटाउन रिकॉर्ड्स, वहां पे वो एज ए इंटर्न जॉब करने लग गए थे और वो काफी सही काम कर रहे थे अपटाउन रिकॉर्ड्स में और उनका प्रमोशन हो गया as a vice president of A N R position पे। इसी के चलते फिर डीडी ने अपनी पढ़ाई छोड़ी और फुल टाइम अपने करियर पे फोकस करने लग गए एंड काफी आर्टिस्टों के करियर को डेवलप किया, just like Jodeci, Mary J Blige etcetera. But Diddy को अपटाउन रिकॉर्ड से निकाल दिया 1993 में। तब सबको लगा था कि यंग बंदे को ग्रो होते देख के बाकी सब लोग इनसिक्योर हो रहे हैं एंड ऑल करके। बट भाई लोग, अभी लॉर्ड जमार ने एक इंटरव्यू में ये रिवील किया है कि डीडी जो है वो कांड करते हुए पकड़ा गए थे एक बंदे के साथ। वेल, अपटाउन रिकॉर्ड से निकाले जाने के बाद P Diddy ने खुद का लेबल स्टार्ट किया। Yes, the legendary name Bad Boy Records. इस लेबल ने उस टाइम पे काफी सक्सेस गेन किया था and artist like Craig Mack, Faith Evans, 112 Group and of course the Notorious B.I.G. ये लोग जो थे वो नाइंटीज़ के स्टार थे और ये सारे ही बैड बॉय रिकॉर्ड्स से थे, यानी डीडी के लेबल से। और इसी दौरान West Coast versus East Coast की दुश्मनी चली थी पीक पे। और west side versus east side पे हमने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया है जहां पे हमने डिटेल में डिस्कस किया है ये वार के बारे में। सो आप जाके ये वीडियो भी चेक कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा इस वीडियो का लिंक। जब ये वेस्ट कोस्ट और ईस्ट कोस्ट का बीफ चल रहा था तो टूपाक काफी ट्रोल एंड डिस करते थे पी डीडी को भी, क्योंकि ये अपने हर आर्टिस्ट के गानों और वीडियोस में आते थे और अपने आर्टिस्टों को प्रॉपरली ग्रो होने नहीं दे रहे थे और ज्यादातर लाइमलाइट में डीडी ही रहते थे। जैसे नोटोरियस बीआईजी का हिप्नोटाइज गाना देख लो, उस पूरे वीडियो में आपको डीडी ही दिखेंगे। बट 1996 में टूपाक के डेथ के बाद ये जो वार था वो मामला थोड़ा शांत हुआ, बट 1997 में बी की भी अनफॉर्चुनेट वे में डेथ हो गई। एंड कहा यह जा रहा था कि टूपाक के हत्या में पी डीडी का भी हाथ था वन वे और अनदर। इस चीज का कोई ठोस सबूत तो नहीं मिला है, बट कीफी डी जो कि टूपाक के शूटिंग में शामिल थे वो बताते थे कि पी डीडी ने उनको वन मिलियन डॉलर ऑफर करा था टूपाक को मारने के लिए। बट पी डीडी के वकील का ये कहना है कि ये सब झूठे आरोप है जो कीफी डी पी डीडी पे लगा रहे हैं। और अभी जो ये लेटेस्ट सीन चल रहा है डीडी का, इसके चलते टूपाक के फैमिली को लग रहा है कि हो सकता है कि डीडी इन्वॉल्व थे टूपाक के हत्या में। एंड ऐसे बहुत सारे न्यूज आ रहे हैं कि टूपाक की फैमिली ने एक अटॉर्नी को हायर किया है टूपाक के केस में डीडी के इन्वॉल्वमेंट को इन्वेस्टिगेट करने के लिए। लेकिन टूपाक ही नहीं बल्कि ऐसे कई और रैपर्स और पर्सनालिटीज है जो डीडी से बिल्कुल नहीं डरते थे। इनफैक्ट डीडी के काफी खिलाफ भी थे और पब्लिक प्लेटफॉर्म में भी उन्होंने ये चीज दर्शाया है। और वो कौन-कौन है आगे मैं आपको बताऊंगा, बट पहले हम जरा ये समझते हैं कि ये डीडी पे केस चल क्या रहा है आखिर।
करंटली डीडी पे एक या दो लॉ सूट्स नहीं, बल्कि छह लोगों ने केस ठोका है, जिनमें चार मेन और दो वुमेन विक्टिम्स हैं, और इनमें से एक महज 16 साल की है। और ये कोई आज या कल का कच्चा चिट्ठा नहीं खुला है डीडी का। 1995 से लेके 2022-2023 तक जो भी कर्म किए हैं सब बाहर आ गए हैं एक एक करके। मेनली डीडी पे केस चल रहा है सेक्सुअल मिसकंडक्ट और सेक्सुअल एक्सप्लॉइटेशन का। यूजुअली ये जो रेप एंड अब्यूज केसेस वगैरह है वो फीमेल साइड से लगता है ज्यादातर, लेकिन डीडी भैया के केस में आदमी लोग भी इन पे केस लगा रहे हैं। Very strange. Back then Suge Knight से लेके 50 सेंट तक पीडीडी के गे होने पे एलिगेशंस लगा चुके हैं। सी, गे होना कोई गलत बात नहीं है, means you can be whatever you can, gay, lesbian, bisexual, whatever. Matter यहाँ पे ये है कि तुम जो हो वो बता नहीं रहे हो और बल्कि उसका उल्टा ही बता रहे हो, जिससे एक बहुत ही गलत इन्फ्लुएंस पड़ता है सोसाइटी में व्हेन यू आर फेमस. और डीडी के पार्टीज के बारे में कई सारे लोग पहले से ही एलिगेशंस लगाते आ रहे हैं कि इसमें गलत गलत चीजें होती है एक्सेट्रा। मतलब समझ रहे हो ना किस टाइप की। Even back then Suge Knight से जब एक रिपोर्टर ने पूछा था कि आप डीडी से एक पार्टी में मिलोगे जो आपकी दुश्मन है तो क्या होगा, तो शुग नाइट का बड़ा ही सरकास्टिक वे में ये कहना था कि मैं उस टाइप के पार्टीज में जाता ही नहीं हूं।
You walk into a party, standing in there is Puffy,
Mm-hmm.
Dre, Snoop.
Mm-hmm. Right. Oh, first of all, you know I don't go to those type of parties.
What do you say?
<laughs>
ये अभी जो भी राज खुले हैं या ये सब केसेस का जो मूल आधार है वो है 2016 में लीक हुआ एक वीडियो, जिसमें पी डीडी उनकी एक्स गर्लफ्रेंड को असॉल्ट करते हुए दिखते हैं होटल लॉबी में। जब ये वीडियो लीक हुआ था तो पी डीडी के वकीलों ने प्रशासन पे केस कर दिया था कि ऐसे सेंसिटिव एविडेंस को कैसे तुम मीडिया के सामने लेके आ सकते हो, इससे हमारे क्लाइंट की बेइज्जती होगी एंड ऑल। एक और फीमेल विक्टिम है एशली प्रांग, जिन्होंने 50 मिलियन डॉलर्स का लॉ सूट फाइल किया है डीडी पे, क्योंकि एशली को डीडी ने धमकी दिया है। एंड वो इसलिए कॉज एशली ने ये चीज पब्लिक कर दिया था कि उनको डाउट है टूपाक के हत्या में डीडी का भी हाथ है। हम सब जानते हैं कि टूपाक पे गोली चलाने वाले Orlando Anderson A K A Baby Lane Crip gang से बिलोंग करते थे और पी डीडी के भी पहले से ही काफी एसोसिएशंस रहे हैं क्रिप गैंग के साथ, भले ही वो डायरेक्टली इन्वॉल्व ना हो गैंग एक्टिविटीज में, बट स्टिल। तो ये सब डॉट्स को अगर आप लिंक करोगे तो डेफिनेटली पी डीडी के खिलाफ ही होगा सब चीजें। सो क्या एक्चुअली में डीडी गुनहगार है? ये हम लास्ट में इस वीडियो के कंक्लूजन में डिस्कस करेंगे। अब जरा ये देखते हैं कि ऐसे रैपर्स जो कभी भी पी डीडी से नहीं डरे हैं।
इस लिस्ट में सबसे पहले आते हैं रैपर मेस, जो कि बैड बॉय रिकॉर्ड्स के इनिशियल आर्टिस्टों में से एक है, जिन्होंने वो एक्चुअली में वो लेबल को खड़ा किया है। बट मेस ने आगे चल के डीडी और उनके पार्टीज को एक्सपोज किया था। सबको लगा था कि ये जो पैसों की झड़प की वजह से मेस एवं एलिगेशंस वगैरह लगा रहे होंगे पीडीडी पे, बट वक्त ने करवट बदला और मेस के कहे जाने वाले हर एक बात को लोग अब सच मानने लगे हैं और तब लोगों को लग रहा था कि मेस झूठ बोल रहे हैं। देन इस लिस्ट में आते हैं शुग नाइट। वैसे शुग नाइट किसी से ना डरते हैं और शुग नाइट पहले से ही डीडी के बारे में काफी चीजें रिवील करते आ रहे हैं और शुग नाइट ऐसे एक व्यक्ति है जिन्होंने डीडी को लिमिट में रखा था। मीन्स डीडी वाकई परेशान थे शुग से। शुग भले ही हिप हॉप के विलन हो, लेकिन इस मामले में शुग के ही सपोर्ट में है अभी सब लोग कि उन्होंने पी डिडी के साथ बिल्कुल सही कराए करके। फिर इस लिस्ट में आते हैं 50 सेंट, जो काफी टाइम से पी डिडी को ट्रोल करते आ रहे हैं, सोशल मीडिया, गाने, हर जगह। 50 डीडी को बिल्कुल भी नहीं बख्शते। बट क्या आपको पता है पहले 50 सेंट साइन होने वाले थे डीडी से, और इनफैक्ट 50 ने पी डिडी के लिए लिरिक्स भी लिखे हैं। जो गाना था लेट्स गेट इट, हाँ लेट्स गेट इट में जो वर्स है पी डिडी का वो एक्चुअली में 50 सेंट ने लिखा है। बट अच्छा हुआ कि 50 सेंट पी डिडी से साइन नहीं हुए। फिर है आइस क्यूब, एमिनम, ऐसे बड़े बड़े नाम जो लोग प्रॉपरली डीडी के खिलाफ थे। इवन कुछ ईस्ट कोस्ट रैपर्स भी डीडी को हेट करते हैं। और इस लिस्ट में एक और नाम है जे कोल, जो पी डिडी के खिलाफ थे। कोर्स कहा यह जाता है कि केंड्रिक लमार का स्टैंड लेने पे डीडी ने जे कोल को धमकाया था अपने ऑफिस में। और इतने आर्टिस्ट खिलाफ है, दैट मीन्स कुछ ना कुछ तो डीडी गलत कर ही रहे हैं, चाहे कितना भी जस्टिफिकेशन दे दे वो। अब चलते हैं कंक्लूजन की ओर, और आखिर इतने सारे बेबी ऑयल्स कर क्या रहे थे डीडी के मेंशन में? बेबी ऑयल का तो देखो ऐसा है कि बेबी ऑयल यूज किया जाता है ऐसे लुब्रिकेंट ड्यूरिंग उस टाइप की एक्टिविटीज, ज़्यादातर गे और वाइल्ड पार्टीज वगैरह होती रहती है, तो डीडी किसी के साथ ज़बरदस्ती करते हैं, किसी को नशे, किसी के साथ नशे में करते हैं, और मेल फीमेल का तो और कोई अंतर उनमें उनको दिखता नहीं है, तो बहुत काम आता है बेबी ऑयल पीडीडी की, और बहुत ज़्यादा अमाउंट में बेबी ऑयल मिला है। मतलब आप ही सोचो कि किस लेवल की गलत चीज़ें होती होगी उनके पार्टीज में। और जैसे मैंने बताया था कि पी डिडी पे बहुत पहले से ही एलिगेशंस आए हैं कि वो एक होमोसेक्सुअल या बाइसेक्सुअल बंदे हैं, और उन्होंने अपने पावर और पोजीशन का इस्तेमाल करते हुए ना केवल औरत बल्कि आदमियों को भी नहीं बख्शा। कई सारे नए आर्टिस्ट, पुराने आर्टिस्ट, सब पे डीडी ने अपना जुल्म किया है और पब्लिक में अपनी एक मसीहा टाइप की पर्सनालिटी बना के रखी थी डीडी ने। और वो ये भी क्लेम करते थे कि वेस्ट कोस्ट से जब बैक टू बैक डिस आ रहे थे और टूपाक ने जब हिट एम अप जैसा ब्रूटल डिस निकाला तो डीडी ने ही शांत रखा था बिगी को, मतलब the so called peace maker. पर अब इवन बिगी के लिए भी लोग उल्टा सीधा बोल रहे हैं और उनको जो उनके जो लिरिक्स है पुराने वाले उनको लेके लोग गे कनेक्शंस बना रहे हैं। मतलब इतने लेजेंडरी आर्टिस्ट को भी गलत हेट मिल रहा है P Diddy की वजह से। 1995 से लेके 2023 तक P Diddy ने बहुत गलत काम किए हैं और ये ultra luxury sexual parties organise करके ना केवल खुद को बल्कि कई सारे और सेलिब्रिटीज को भी फंसा दिया है। लियोनार्डो डिकैप्रियो से लेके माइकल तक डीडी के पार्टीज को अटेंड कर चुके हैं और अब प्रशासन हर एक चीज पे बारीकी से केस स्टडी कर रही है और आने वाले टाइम में पता नहीं क्या-क्या राज और खुलेंगे। और इन सब इल्जामों के कारण म्यूजिक इंडस्ट्री का एक डार्क साइड भी हमें देखने को मिला है कि यहाँ पे मेल फीमेल नहीं, सब लोग अनसेफ है अगर तुम लोग सही से नहीं चलोगे तो। और अगर ये सब आरोप डीडी पे साबित हुआ तो आने वाले टाइम में आपको डीडी जेल में ही मिलेंगे। वेल लेट्स होप कि सभी विक्टिम्स को जस्टिस मिले और अगर डीडी बेकसूर है और उन पे ये सब गलत इल्जाम है तो वेल भाई लोग, ये था आज का वीडियो। आप लोग अपनी राय कमेंट सेक्शन में बताना जरूर कि क्या है डीडी का स्टैंड आपके माइंड में। वैसे अपने चैनल पे आपको एक अपग्रेड देखने को मिला होगा, वीडियो से लेके ऑडियो में सब हम लोग एकदम नेक्स्ट लेवल पे करने का सोच रहे हैं। सब लोग तो नहीं, मैं सोच रहा हूँ मतलब। सो अपनी राय बताना जरूर एंड NITISH भाई के गाने को जाके सुनना और सपोर्ट करना एंड हमसे इंस्टाग्राम पे जुड़ना मत भूलना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, अपने घर वालों का ख्याल रखना, इंटरनेशनल आर्टिस्ट को सुनना और अपने लोकल आर्टिस्ट को सपोर्ट करना। बाय बाय, टेक केयर। हे भगवान, मिलता भाई लोग। <laughs>